आज पाप और पुन्य सीन एन भर्चु की बात करेंगे कोई हमारा अपकार करता है तो उससे वस्तुत हमारा उपकार ही होता है क्योंकि उसके अपकार से हमारे पाप कटते हैं दुसरों की बुराई करने से तो पाप लगता ही है बुराई सुनने और कहने से भी पाप लगता है अपने कल्यान की तिब्रिच्छा होने पर साधत के पाप नश्च हो जाते हैं भगवान से बिमुक होकर संसार के सम्मुक होने के समान कोई पाप नहीं है अब मैं पुनह पाप नहीं करूँगा यह पाप का असली प्राष्चित है मनुस्य जन्म से किये हुए पाप नर्कों एबं 84 लाख योनियों में भोगने पर भी समाप्त नहीं होते परतित सेस रह जाते और जन्म मरन का कारण बनते हैं जहां मनुस्य अनुकूलता से सुखी और प्रतिकूलता से दुखी होता है वहां ही वह पाप पुन्य से बंधता है नाफवान को महतो देना ही बंधन है इसी से सब पाप पैदा होते हैं अगर सुख की इच्छा है तो पाप करना न चाहते हुए भी पाप होगा सुख की इच्छा ही पाप करना सिखाती है अतह पापों से छूटना हो तो सुख की इच्छा का त्याग हमें करना पड़ेगा जहां दूसरों का दुख देने की और अपना मतलव सिद्ध करने की नियत होती है वहीं पाप लगता है और वंधन होता है छिपाने से पाप और पुन्य दोनों बिसेस फल देने वाले जाते हैं इसलिए अपने पाप तो प्रकट कर देने चाहिए पर पुन्य प्रकट नहीं करने चाहिए किसी व्यक्ति को भगवान की तरफ लगाने के समान कोई पुन्य नहीं है कोई दान नहीं है मुझे सुख मिल जाए यह सब पापों की जड़ है पहले पाप कर लें पीछे प्राश्चित कर लेंगे इस प्रकार जान बूझ कर किये गए पाप प्राश्चित से नस्ठ नहीं होते हैं